बहुत लड़कों की मुझे कमेंट्स आए हैं और वो ये वीडियो जानना चाहते हैं कि लड़की से friendship हो गई है लेकिन अब कैसे बात शुरू करें, बात करने का टॉपिक क्या हो, मैं किस बारे में बात करूं ताकि वो ऑफेंड ना हो जाएं, ऐसे कौन से टॉपिक्स हैं जिस पे हम डिस्कस कर सकते हैं ताकि थोड़े थोड़े वो मुझसे इम्प्रेस भी हो जाए और मैं relationship को आगे कंटिन्यू करूं। तो किन टॉपिक्स पे लड़कियों को बात करना अच्छा लगता है, एज अ बॉय क्या वो टॉपिक्स होने चाहिए, मैं आपको बताने वाली हूँ। नमस्कार, मैं हूँ dr. neha mehta, मैं एक relationship काउंसलर हूँ और आज मैं आपको बताऊंगी किस बारे में लड़कियों को बात करना अच्छा लगता है। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। तो चलिए हम बात कर रहे थे क्या टॉपिक्स हों। सबसे पहला टॉपिक है जो कि हर किसी के लिए आसान है और इजी भी है, जो हर कोई पूछता है, वो है हॉबीज़ को जानो। उन्हें क्या पसंद है, क्या नहीं पसंद है, कहाँ वो ज़्यादा टाइम स्पेंड करती हैं, शॉपिंग पसंद है, ईटिंग पसंद है, मे बी कोई स्पोर्ट्स हो सकता है, बच्चों के साथ कहीं रहना हो सकता है। तो there can be multiple things a girls like. तो ऐसा नहीं है कि खुद के बारे में ही बताते रहना है, जानो, शेयर करो, साथ वहाँ जाओ भी, साथ में उस चीज़ को टाइम स्पेंड करो। तो ये आपका एक ऐसा टॉपिक होगा जो आपके relationship को स्ट्रेंथ देने वाला है। उसे पता चलेगा कि आप उसके लाइकिंग को ही लाइक कर रहे हो, तो वो चीज़ डेफिनेटली आगे बेटर हो जाएगी। दूसरी चीज़ जिसके बारे में आप बात करना चाहते हो, कर सकते हो, वो है करियर ड्रीम्स। लोगों को बहुत पावर देता है अगर आप उनसे ये बात करो कि उन्होंने लाइफ में क्या स्ट्रगल किया है या स्ट्रगल करके वो आगे करियर में क्या करना चाहते हैं, लोगों को बहुत अच्छा लगता है। आप किसी भी रैंडम इंसान को सड़क चलते हुए भी पूछ लो ना, भाई साहब आप क्या करते हो या और क्या करना चाहते हो, आपके फ्यूचर प्लान्स क्या हैं, तो वो आपके साथ दोस्ती हो जाएगी। ऐसे में लड़कियों को बहुत अच्छा लगता है अगर कोई लड़का उनके करियर के बारे में, उनकी जॉब के बारे में बात कर रहा है, क्योंकि इंडिया में अभी भी ऐसी मेंटालिटी है कि लड़कियों को घर पे रखना है। तो बेटर ये है अगर आप उनके करियर या उनसे मोटिवेशनल बातें करते हो या उनको अप्रेज करते हो, मोटिवेट करते हो, तो वो लड़की लंबे समय तक रहने वाली है और आपके पास एक टॉपिक ऑफ डिस्कशन हो जाएगा जिसमें आप अप्रेज या अप्रिसिएशन जरूर डाल सकते हो। डेफिनेटली किसी को हैप्पीनेस दें तो वो बहुत अच्छा है। उनसे उनके बचपन की स्टोरीज पूछ सकते हो, आप कहाँ रहते थे, कोई बचपन की शरारत, बचपन के दोस्त, या अपनी उनकी बचपन के इंसिडेंट्स शेयर करना। जैसे बहुत कॉमन आपने मूवीज में देखा होगा, मैं जब स्कूल रहता था तो हम ये शरारतें किया करते थे, हम ऐसे करते थे। ह्यूमरस मज़ा, थोड़ा सा मजाक, थोड़ा सा पुराने इमोशन जिससे आप कनेक्ट कर पाते हो एक लड़की से, तो ये चीज़ आप डेफिनेटली ऐड कर सकते हो। Daily Routine को डिस्कस कर सकते हो, जो कि मेरा पॉइंट नंबर फोर है। अ, सुबह क्या करते हो, जो यूजली कपल्स करते हैं, शाम क्या किया, खाना खाया नहीं खाया, रात को क्या किया, आपका रूटीन क्या रहता है। तो रूटीन के बारे में discussion is also very good. लेकिन ये डिस्कशन ऐसे हो सकते हैं कि अच्छा हम टाइम निकाल के ये करते हैं, या आपका ये रूटीन बहुत अच्छा है, मोटिवेट करना। Routine discussion is also जो आपकी कम्युनिकेशन को बंद नहीं करेगा, मतलब चलता रहेगा चलता रहेगा कम्युनिकेशन, डेड एंड पे नहीं रुकेगा। इन सब पॉइंट्स के बाद जब आपको लगे कि हाँ लड़की कंफर्टेबल हो रही है, धीरे धीरे अपने फैमिली से रिलेटेड, अपने करियर से रिलेटेड आपको हिंट्स देती है, अपने Daily Routine में आपको एक्टिवली इन्वॉल्व कर रही है, आपके रूटीन के बारे में इंटरेस्ट जगाती है, आपके likes dislikes को ऊपर रखती है, तो ये बहुत सही समय है जब आप उन्हें कॉफ़ी या डेट के लिए पूछ सकते हैं और अपने relationship को मे बी सिंगल से डबल कर सकते हैं। उनसे पूछ सकते हैं कि you really like her and you want to communicate. ये छोटे छोटे टिप्स हैं जिन पे लड़की डेफिनेटली आपसे कम्युनिकेट हमेशा ही करेगी। आशा करती हूँ मैं आपको वो सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बता पाई हूँ जो कि आप कम्युनिकेशन में ला सकते हैं अपने पार्टनर के साथ। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें। कोई और टॉपिक है, किसी और चीज़ के बारे में पूछना चाहते हैं, उसे कमेंट सेक्शन में लिख भेजें। इंस्टाग्राम या फेसबुक पे कनेक्ट करें डॉक्टर नेहा ऑफिशियल।